दीश में काफी राज़ों में करोना के मामलों में तेजी देखी जारी तो काफी राज़ों में मामले तेजी से खट रहे हैं। नमबर चाथ, हरियाना में आज 27 ने करोना के मामले तीस रेकवरी और एक मामले तीस रेकवरी हैं। 238 ने मामले सामने हैं, 317 मरीज ठीक हुए हैं, 3 लोगों की मौत दर्श की गई, राज़ में कुल सकरी मामले 7105 हैं। 24 गंटे में 20 ने करोना के मामले 18 रेकवरी दर्श की गई, दोरान कोई भी मौत नहीं हुई, सकरी मामले के कुल संख्या 155 हैं। 9 तमिल नाडू में आज करोना के 621 ने मामले सामने हैं, 689 मरीज डिश्चारज हुए हैं, 11 लोगों की मौत हुए, तमिल नाडू में कोविट के सकरी मामले 7407 हैं। 10 पॉंडेचरी में आज 7 ने करोना के मामले 16 रेकवरी दर्श की गई हैं, कोई भी मौत नहीं हुई, सकरी मामले के कुल संख्या 157 हैं। 10 पॉंडेचरी मामले 269 हैं। 57 ने मामले सामने हैं, 47 लोग डिश्चारज हुए, कोई भी मौत नहीं हैं, कोई भी मौत नहीं हुई, सकरी मामले 169 हैं। 20 उडिशा में पिछले 24 घंटे में करोना संख्या 155 नहीं मामले सामने हैं, जोरान 222 लोग डिश्चारज हुए, एक लोगों के बित्य उदर्श की के सकरी मामले 180 हैं। 21 तिरपुना में पिछले 24 घंटे में करोना संख्या 8 नहीं मामले सामने हैं, जोरान 7 लोग डिश्चारज हुए, किसी की भी मौत दर्ज नहीं की करोना वाइरस के 902 नहीं मामले सामने हैं, 680 रिकावरी हुई हैं, और 12 लोगों की करोना से मौत हुई, सकरी मामले 10582 हैं। 23 उत्तर पिदेशन 24 घंटे में कोविट के 22 नहीं मामले सामने हैं, 15 लोग डिश्चारज हुए हैं, कोई भी मौत दर्ज नहीं की किगी हैं, एक्टि मामले के 164 हैं। 24 राजधानी दिली में 25 गंटे में 79 नय क्रूणा के मामले सामने हैं, 78 रिकावरी हुई हैं, क्रूणा से कोई भी मौत नहीं हुई, सकती इमामलों के को संक्या 488 हैं। 25 अरुनाचल प्रदेश में 24 गंटे में क्रूणा संक्रमण के एक नय मामले सामने हैं, ज़रान ती लोग रिष्चारज वहीं कोई भी मृत दर्ज नहीं की गई सक्री मामले 34 हैं। 27 जमू कश्मीर में आज 136 नय क्रूणा के मामले 121 रिकवरी दर्ज की गहीं, दो मौते हुई हैं। और केंशासित प्रदेश में सक्री मामलों के को संक्या 1448 है। 28 मिघाला में करूणा संक्रमण के बार रिकवरी दर्ज की गई सक्री मामले 126 हैं। तो ये थे आपके राजव के 24 घंडे के क्रूणा केस रिपोर्ट, इसके अलावा भी किसी और राज की आपको क्रूणा अपडेट जाही तो आप कॉमेंट में बता सकते हैं।